पच्चीस महाकवि कालिदास के अनमोल वचन Mahakavi Kalidas quotes in Hindi. इस पृथ्वी पर तीन रत्न हैं, जल, अन्न और सुभाषित, लेकिन अज्ञानी पत्थरों के टुकड़ों को ही रत्न कहते हैं। वृक्ष के समान बनो जो कड़ी गर्मी झेलने के बाद भी सभी को छाया देता है। विश्व महापुरुष को खोजता है, न कि महापुरुष विश्व को। हंस पानी मिले दूध में से दूध पी लेता है और पानी छोड़ देता है। फल आने पर पेड़ झुक जाते हैं, वर्षा के समय बादल झुक जाते हैं। संपत्ति आने पर सज्जन लोग विनम्र हो जाते हैं, परोपकारियों का स्वभाव ऐसा ही है। अपनी बात के धनी लोगों के निश्चय मन को और नीचे गिरते हुए पानी के वेग को भला कौन फेर सकता है। विपत्ति में पड़े हुए पुरुषों की पीड़ा हर लेना ही सत्पुरुषों की संपत्ति का सच्चा फल है। संपत्ति पाकर भी मनुष्य अगर विपत्तिग्रस्त लोगों के काम न आया तो वह संपत्ति किस काम की। गुण से ही व्यक्ति की पहचान होती है, गुणी व्यक्ति सब जगह अपना आदर करा लेता है। प्रत्येक व्यक्ति की रुचि एक दूसरे से भिन्न होती है। कोई वस्तु पुरानी होने से अच्छी नहीं हो जाती और न ही कोई काव्य नया होने से निंदनीय हो जाता है। सज्जन पुरुष बिना कहे ही दूसरों का भला कर देते हैं, जिस प्रकार सूर्य घर घर जाकर प्रकाश देता है। दान पुण्य केवल परलोक में सुख देता है, पर योग्य संतान अपनी सेवा द्वारा इस लोक और परलोक दोनों में ही सुख देती है। तुमने निंदायुक्त वचनों को उत्तम मानकर जो यहाँ कहा है, उनसे कोई कार्य तो सिद्ध हुआ नहीं, केवल तुम्हारे स्वरूप का स्पष्टीकरण हो गया है। जिस प्रकार बड़ा छेद हो या छोटा वो नाव को डुबो देता है, उसी तरह दुष्ट व्यक्ति की दुष्टता उसे बर्बाद कर देती है। नम्रता के संसर्ग से ऐश्वर्य की शोभा बढ़ती है। किसे हमेशा सुख मिला है और किसे हमेशा दुख मिला है। सुख दुख सबके साथ लगे हुए हैं। रथचक्र की अरों के समान मनुष्य के जीवन की दशा ऊपर नीचे हुआ करती है। कभी के दिन बड़े, कभी की रात। विद्वानों की संगति से मूर्ख भी विद्वान बन जाता है, जैसे निर्मली के बीज से मटमैला पानी स्वच्छ हो जाता है। काम की समाप्ति यदि संतोषजनक हो तो परिश्रम की थकान याद नहीं रहती। जल आग की गर्मी से गर्म हो जाता है, पर वास्तव में उसका स्वभाव तो ठंडा ही होता है। दुख में अपने स्वजनों को देखते ही दुख उसी प्रकार बढ़ जाता है, जैसे रुकी वस्तु को बाहर निकलने के लिए बड़ा द्वार मिल जाए। जिसने इंद्रियों पर विजय पाली है, उसके मन में विघ्नकार वस्तुएं थोड़ा भी क्षोभ उत्पन्न नहीं कर सकती।
वास्तव में धीर पुरुष वे ही हैं जिनका चित्त विकार उत्पन्न करने वाली परिस्थितियों में भी अस्थिर नहीं होता। जिस प्रकार जब सूरज निकलता है तब लालिमा युक्त होता है और अस्त होता है तो भी लालिमा युक्त होता है। इसी प्रकार महान पुरुष भी सुख और दुख में एकरूपता रखता है। मन को विचलित करने वाली कितनी भी परिस्थितियां क्यों न हो, पर एक धैर्यवान पुरुष कभी भी विचलित नहीं होता। आज अच्छी तरह से जीने वाले हर कल को खुशियों की याद दिलाते हैं और हर आने वाले कल को एक उम्मीद की निशानी बनाते हैं।
Thanks for watching Inspirational Quotes. Subscribe, like and share.